मित्रों, bhashashikshan के हिंदी समाचारों की समीक्षा के इस नए सत्र में आपका स्वागत है। पिछले एक हफ्ते में आप लोगों को समाचारों की समीक्षा नहीं सुना पाया, कारण गले में ऐसी खराश आ गई थी कि आवाज़ निकल रही थी, निकल ही नहीं रही थी। तो आज से हम पुनः शुरू कर रहे हैं। आज फिर से एक बार मैंने आपके लिए दैनिक जागरण का यह अंश लिया है और यह अंश बड़ा महत्वपूर्ण इसलिए है कि dark web इंटरनेट की काली दुनिया, यह शीर्षक आप देख सकते हैं, dark web इंटरनेट की काली दुनिया। Dark web के बारे में बहुत कहीं सुना जाता है, कहा जाता है, पढ़ा जाता है। तो इसकी समीक्षा लिखा है ब्रह्मानंद मिश्र जी हैं जिन्होंने लिखा है। तो आज हम इस आलेख को पढ़ेंगे। पढ़ने के साथ ही दो तीन चीज आप लोग सीख पाएंगे, कॉम्प्रिहेंशन कैसे होगी, नए शब्दों के बारे में हम सीखेंगे और कंप्यूटर की दुनिया के जो नए शब्द हैं उनका अनुवाद कैसे होगा या फिर उन शब्दों को हम वाक्यों में कैसे प्रयोग कर रहे हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले है देश की प्रतिष्ठित परीक्षाओं में शामिल ugc net का प्रश्न पत्र लीक करने के संदिग्धों की भ्रष्ट गतिविधियों में dark web के प्रयोग का दावा किया गया। क्या है dark web, इसके दुरुपयोग और सतर्कता जैसे तमाम बिंदुओं पर चर्चा करना है ब्रह्मानंद मिश्र जी। इन्होंने लिख, लिखा है, पहले यह यूजीसी के प्रश्न पत्र की बात है कि यूजीसी का प्रश्न पत्र dark web पर मिला और इसके कारण यूजीसी की परीक्षा रद्द कर दी गई। देखिए, ugc net होने के एक दिन बाद ही इसके रद्द करने की घोषणा कर दी गई, मतलब नेट की परीक्षा हुई और इसे रद्द कर दिया गया। इस बीच केंद्रीय शिक्षा मंत्री का भी वक्तव्य आया। यहाँ सामान्य ज्ञान का आपके लिए प्रश्न बनेगा कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री का नाम क्या है। ये मिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी हैं, याद रखिएगा। मूल प्रश्न पत्र के से मेल खाता एक प्रश्न पत्र dark web पर है, जिसके कारण परीक्षा रद्द की गई। दरअसल dark web इंटरनेट को अवैधानिक गतिविधियों का अड्डा है। इंटरनेट की अवैधानिक, अवैधानिक यह जो शब्द है, अवैधानिक का विलोम अगर आप करें तो अवैधानिक का विलोम होता है वैधानिक। वैधानिक अंग्रेजी में आप इसको देखेंगे तो ये लीगल होता है और इसके आगे प्रीफिक्स कहते हैं जिसको उपसर्ग कहा जाता है, आई जोड़ दिया जाता है, इलीगल हो जाता है। कैसे काम करता है dark web? आप dark web की कल्पना करें जहां हैकर सेंध लगाए हुए डाटा व अन्य गोपनीय जानकारियों को बेच रहे हैं और ड्रग तस्कर अपने उत्पादों का विज्ञापन कर रहे हैं। ऐसी अनेक अवैध गतिविधियाँ यहाँ होती हैं और सामान्य इंटरनेट यूजर इन सबसे आमतौर पर बेखबर होता है। अब देखिए, कुछ ऐसे शब्द हैं जो अंग्रेजी से आए और हमने उन्हें हिंदी में यथारूप लिख लिया। जैसे इंटरनेट को यथारूप लिखने की बात आई, यूजर हालांकि प्रयोग करने वाले होते हैं या प्रयोक्ता, लेकिन आमतौर पर अभी यह देखा जा रहा है कि धड़ल्ले से अंग्रेजी के शब्दों का लिप्यंतरण करके हिंदी में प्रयोग होता है और खासकर कंप्यूटर और इंटरनेट की दुनिया के बहुत सारे शब्द हैं जिसको यथारूप ले लिया गया है। आगे हम बढ़ते हैं, dark web की दुनिया। आसान शब्दों में कहें तो dark web इंटरनेट का ऐसा छिपा हुआ हिस्सा है जिसमें, जिसे नियमित सर्च इंजन, जैसे सर्च इंजन क्या होता है, जैसे आप लिख करके खोजते हैं गूगल, याहू, बिंग आदि द्वारा इंडेक्स नहीं किया जाता। अब ये जो इंडेक्स शब्द है, कंप्यूटर की दुनिया में इंडेक्स का मतलब ये होता है कि आप जैसे कोई चीज इंटरनेट पर ढूंढ रहे हैं तो ढूंढने के साथ साथ वह अपने मेमोरी में उस शब्द को रख लेता है। जैसे दूसरी बार आप उस शब्द को ढूंढेंगे, उस शब्द से मिलती हुई चीजें कंप्यूटर आपको ढूंढ कर देता है या इंटरनेट ढूंढ कर देता है। इस प्रक्रिया को इंडेक्सिंग कहा जाता है। इसे टोर जैसे, अब ये जो टोर है, ये जो टोर है ये विशेष तरह का ब्राउजर है जिससे एक्सेस किया जाता है। एक्सेस का मतलब जिसमें ढूंढा जाता है। अब ये टोर ब्राउजर आमतौर पर देखने को नहीं मिलेगा, ज़्यादातर हम लोग क्रोम या बहुत ज़्यादा है तो बिंग का प्रयोग करते हैं। यह कानूनी और अवैध दोनों तरह की गतिविधियों को होस्ट करता है। होस्ट करने का मतलब यहाँ क्या होता है, होस्ट तो एक तरह से मेजबानी करना होता है, लेकिन यहाँ जो होस्ट करता है इस शब्द का यह अर्थ है कि इस वेबसाइट पर आपको ये चीजें मिलती है। आगे कहते हैं चूंकि यहाँ पहचान छिपाने की सुविधा होती है, इसलिए स्कैम और अवैध सामग्री जैसे जोखिम यहाँ हर समय बने रहते हैं। जो भी प्रयोग करता है उसकी जानकारी छुपी रहती है, क्या ढूंढते हैं तो वास्तव में यहाँ स्कैम होगा, आपका कंप्यूटर हैक होने का भी डर रहता है। तो डार्क वेबसाइट एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर, ये एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर परीक्षा में पूछा जाता है। ये एक प्रकार का एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, जैसे आप व्हाट्सएप का प्रयोग करते हैं उसमें भी इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर का प्रयोग होता है। मतलब आप जिसको संदेश भेज रहे हैं वही पढ़ पाएगा, आपके संदेश में सेंध लगाना कठिन होगा। तो ये एक तरह का इंक्रिप्शन सॉफ्टवेयर प्रयोग करते हैं जिससे विजिटर, विजिटर को हिंदी में आगंतुक कहेंगे, लेकिन इंटरनेट की दुनिया में विजिटर ही रखा गया है क्योंकि इंटरनेट पे जो लोग आते हैं आगंतुक नहीं कहा जाएगा क्योंकि स्थूल शरीर के साथ नहीं आते हैं। अपने ओनर एनालिसिस दिखते हैं, उसके ओनर एनालिसिस दिखते हैं। ओनर मतलब जिस वेबसाइट पर आप जा रहे हैं उसमें आपका जो विवरण है वह दिखता है, यानी उसका पार, उसकी पहचान सार्वजनिक नहीं होती है। सिक्योरिटी फर्म नॉर्टन, नॉर्टन आपको पता है एंटीवायरस बनाता है, उसके अनुसार प्रतिदिन औसतन 27 लाख सक्रिय यूजर Dark web को ब्राउज करते हैं। हालांकि इसमें अगर ये साहब चाहते तो कई शब्द ऐसे हैं जिसको लिप्यंतरित करने की आवश्यकता नहीं होती, जैसे ब्राउज करना मतलब इंटरनेट पर आप कुछ ढूंढते हैं, वेब आपको उसी रूप में लिखना है, नाम है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगले अंश में चलते हैं। समझें डिजिटल यूनिवर्स को। ये डिजिटल यूनिवर्स का मतलब होता है डिजिटल दुनिया। इसके तीन मुख्य घटक हैं। एक है ओपन वेब। ओपन वेब का मतलब होता है इंटरनेट का दृश्यमान हिस्सा जो दिखता है आपको, जहां तमाम तरह के वेबसाइट और लिंक्स, लिंक्स को ये लिंक लिख सकते थे, से लोग परिचित होते हैं। इसे आप अपने इंटरनेट ब्राउजर जैसे गूगल क्रोम, मोजिला आदि से सर्च करते हैं। यहाँ अवैध गतिविधियों का संचालन आसान नहीं है, जैसे ugc net प्रश्न पत्र को यहाँ बेचने पर तुरंत कार्रवाई हो सकती है, क्योंकि गूगल और इस तरह के जो सर्च इंजन है इसको हमारी जो एजेंसियां हैं वह भी नज़र में रखती हैं, या यही लोग आपकी जानकारी वहाँ साझा करते हैं। उसके बाद जो दूसरा अंश है वह है डीप वेब। डीप वेब क्या है? इंटरनेट का बड़ा हिस्सा 90% होता है। इसी के एक छोटे हिस्से में dark web की गतिविधियां भी संचालित होती हैं। संचालित होने का मतलब है कि उसमें चलती हैं, लेकिन अधिकांशतः dark web में वैध गतिविधियां ही होती हैं। यहाँ बड़े डाटा बेस होते हैं, खासकर फाइनेंशियल अकाउंट, ईमेल और social messaging account, private enterprises. ये सारे शब्द हैं जिसकी आप चाहें तो अंग्रेजी का हिंदी कर सकते हैं इनका। इसके बाद है आगे डाटाबेस वैध हैं, फाइल्स आदि। अब इसके बाद इसका तीसरा हिस्सा है dark web. यहाँ क्या होता है, यह इंटरनेट की अवैध गतिविधियों का अड्डा है। Dark web मतलब ही डार्क मतलब अंधेरा कोना, जहां ugc net के प्रश्न पत्र के लीक होने का दावा किया गया है। इस तरह की साइट को किसी के द्वारा इंडेक्स नहीं किया जाता। इंडेक्स मतलब वही आपके जो भी जानकारी ढूंढते हैं उसका विवरण नहीं मिलेगा। एक बार ब्राउजर बंद किए तो गए। गूगल केवल ओपन वेब से ही साइट को इंडेक्स करता है। सिक्योरिटी फर्म कैप कैस्परस्की की एक रिपोर्ट बताती है कि dark web पर व्यावसायिक गतिविधियों के लिए साइबर अपराधी, साइबर अपराधी कौन है? जो साइबर की दुनिया में या फिर कंप्यूटर इंटरनेट की दुनिया से ठगी करते हैं या लूटपाट करते हैं। अब एस्क्रो, एस्क्रो क्या होता है? रुपए, रुपए भेजने या ट्रांसफर करने की एक सेवा है जिसको एस्क्रो कहते हैं। एस्क्रो सर्विसेज सेवा का प्रयोग करने लगे हैं। एस्क्रो एजेंट एक तरह के मध्यस्थ होते हैं जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन का मतलब लेन देन है, में मदद करते हैं। कुल मिलाकर साइबर अपराधी जिस तरह नए नए हथकंडे अपना रहे हैं, उससे सुरक्षा को लेकर चिंताएं बढ़नी स्वाभाविक है। मित्रों, यह जो विवरण मैंने पढ़ा, इस विवरण को थोड़ा आगे बढ़ाने के लिए आप चाहें तो इससे प्रश्न कर सकते हैं और उस प्रश्न का मतलब एक कॉम्प्रिहेंशन की तरह से प्रश्न हो जाता है। आज की चर्चा में मैंने जितने शब्दों पर चर्चा की, जैसे dark web, सेंध, बेखबर, इंटरनेट यूजर, कम्युनिकेशन, इसकी हिंदी संचार होता है, सोर्सिंग टूल, महत्वपूर्ण data, indexing, Tor browser, host, encryption software और विजिटर। ये सारे नए शब्द हैं जो कंप्यूटर की दुनिया के शब्द हैं। कहीं ना कहीं कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न जब पूछे जाते हैं तो यह आपके काम आ सकता है। आज की चर्चा में बस इतना ही। अगली चर्चा में पुनः जुड़ेंगे तो फिर कुछ नई बात, नई खबरों पर हम चर्चा करेंगे। इसके अलावा यदि आप चाहते हैं किसी भी शब्द का या किसी भी घटना का विस्तार से विवरण या उन पर विस्तार से चर्चा, तो आप उसका भी लिंक हमें भेज सकते हैं या उसका विवरण भेज सकते हैं ताकि हम उस पर विस्तार से चर्चा कर लें। अखबारों के साथ व्याकरण और हिंदी सीखें। पढ़े के इस सत्र में आज बस इतना ही। अगले सत्र में पुनः मिलते हैं। जय हिंद, नमस्कार।